इस कहानी की शुरू में हम एक गच्रे पर पड़ी लाश दिखाय जाती है जिसके मुँपर एक कवा वैठा था इससे पहले कि कवा उसकी आँख पर हमला करता वो लाश उठ खड़ी होती है अपने पासपड़ी लाइटर से सिगर्ट चुला कर जैसे ही उसने पीना शुरू की तो नोटिस किया कि धुआ उसके नाग के बजाए जिसम के कई हिस्सों से निकल रहा था होफ में वो शर्ट उठाकर जिसम देखता है जो पूरा सखमी था पर इस सब के बावजूद भी वो जिन्दा था वो कुछ बोलने की कोशिश कहता है तो हम नोटिस कहते हैं कि उसकी आवाज एक जॉम्बी जैसी हो गई है और उसका चेहरा जिसे तो वो खुद भी आईने में देखकर डर किया था अपने लाल नीने इस जॉम्बी जैसे चेहरे को देखने के बाद उसको जादा वक्त नहीं लगा था और फिर एक दिन शिदीद भूख के चलते बेहोश हो जाता है होशानी पर उसे पता चला कि उसने एक जिन्दा खरगोश को कच्चा चबा खाया था और इस चीज़ से उसे खुद से घेनाने लगी थी वो समझ नहीं पा रहा था कि आखिर वो एक जॉंबी बना के से उसे सवाल बहुत अंकर रहा था और ये चान निकिल गे उसे अपने पास्ट का पता चलाना था और ये काम तो इंसानी दुनिया में जाकर यह हो सकता था वो तेड़ा मेड़ा सॉंबी की तरहां चलते हुए चंदल से बाहर एक टाउंड में आता है जहां जमीन पर उसे एक लड़की की हुडी मिलती है जिससे अब वो पहन चुका था और तबी वो लड़की भी अपनी इस गुवी होडी को ढूलते हुए यहां आ गई थी जिससे देखते ही यह सॉंबी अपना मूँ मोर लिता है और उसकी किसी बात का जवाब नहीं देता क्योंकि वो जानता था कि अगर उसकी जॉंबी जैसी आवास किसी ने सुननी तो यह इनसान उससे डर कर उसी को मार देंगे यह लड़की एक क्राइम रिपोर्टर थी सोनिया जो से कहती है कि अगर तुम्हें हुडी चाहिए तो तुम रख लो पर इसकी पॉकिट में जो मेरा मुबाईल है प्रीस वो मुझे वापिस कर दो जोंबी उसे मुबाईल ले देता है सोनिया को लिखता है कि शायदी एक गरीब लड़का है इसलिए सोनिया तो उसे पैसे भी देटी थी परिचान कर देती है वो एक जंगनी जॉम्बी नहीं बनना चाहता साथ ही उसे तो अपने पास्ट को भी जानना था अपने पास्ट को जानने के लिए उसे इंसानों में घुल मेर कर रहना था और ऐसा वो तब ही गर सकता था जब वो इंसानों की तरहाँ बिहेव करता और बिल्हाल उसकी आवाज और उसकी चान बिल्कुल भी इंसानों जैसी नहीं थी, इसलिए वो अपने आपको इंसानों जैसा बनने की ट्रेनिंग में मस्रूफ कर देता है, वो टाउन की एक पुरानी जिम में जाता है, और ट्रेड मिल के उपर चलने की प्रेक्टिस करना शुर और खाने पीने की एटिकेट सीखता है, जिसके बाद फाइनली अब वो तकरीबन इंसानों की तरहां हरकते करने लगा है, कपड़ों का इंतिसाब तो वो टाउन में से चोरी करके कर लेता था, और रहने के लिए उसने कबरुस्तान अपना ठिकाना बना लिया था, जहां ए को चेक करता है, बैक के अंदर एक विजिटिंग कार्ट से उसे पदा चला है कि यह आत्मी किम नाम का एक डिटेक्टिव था, इसी कार्ट पर उसके ओफिस का अड्रेस पर लिखा था, जहां अब जॉम्बी कुछ दिन रहने का वैसला करता है, इस जगह को देखके तो ऐसे को वॉमिट होती है, वो समझ आता है कि वो सिर्फ तच्छा गोश्ट ही खा पाएगा, जिससे खरीदने के लिए उसे पैसो की जरू रहती, इसलिए वो पिज़ा पैक करने का काम शुरू करे देता है, जिस तुरां डिटेक्टिव किम के फोन पे एक कॉल आती है, उसे एक क प्यूस कहता है, डिटेक्टिव किम के कपड़े पहन लेता है, और जब मिशन पे जाता है, तो उसे पता चला है कि जिस कुद्दे को उसने ढूरना है, उसका मालिक एक छोटा सा लडगा है, जो उसे अपनी काम के बदले सिर्फ फूटी कोडी दे रहा था, उसे में आकर ज जॉंबी बेहोश हो चुका था, सोनिय जिल्दी से उसके पास आकर उसकी हार्टबिट चेक करती है, जो कि नहीं चल रही थी, उसका मतलब कि वो मर किया, जी सोचती हुए सोनिय आपूलनस को कॉल कर लीती है, पर चंती मिनट बाद वो एम्बूलनस में खड़ा होकर सब को सोनिय जपी तस्ती उसे होस्पिटल ले जाती है, जहां वो सबको जखमा देकर हाग निकलता है, उसे अब बहुत जादा भूप लगी थी, वो एक आत्मी को खाने वाला था, लेकिन तब ही उसे होशा जाता है, तब ही उसे खाने के लिए आकर बैखता है, तो इस कुते पर बहुत जाता है, यह अठ्छा सॉम्बी बिचारा की से खाय फे, वो काव अपने घर बे बैठा था, कि तब ही उसे अनॉस्मेंट सुनाई दीती है, कि कहीं फ्री सूप में लगा, वो जब बहुत पहुंचता है, तो उसे पता चलता है, कि फ्री सूप तो खतम हो चुका है, और अब अगर उसे यहाँ सूप चाहिए, तो इसी होटल की परमोशन के लिए, यहाँ कुछ जॉम्बी बने इंसान डांस करे ही है, उसे भी डांस करना पड़ेगा, डांस तो उसने क्या खूब किया था, अब सूप मिलने का वक्त था, लेकिन वो सूप छोड़कर किचन में कच्चा गोश्ट खाना शुरू कह दिता है, जो दीखकर यहाँ की शेफ्ट चिलाती है, हम दिखते हैं कि इसी होटल में सोनिया और उसका एक को डिटेक्टिव दोस्त भी था, जो आप जॉम्बी को मारने के लिए उसके पास आ रहा था, पर विचारा जॉम्बी से ही मार में नजरा रहा है, वो भागते हुए इन सबसे बचने के लिए जंगल में चला चाता है, अब जैसे ही उसके अंदर का जॉम्बी मोड थोड़ा कम होता है, वो इनसानों वाली हालत में वापिस आना शुरू करता है, तो वापिस देटेक्टिव किम के ओफिस आने का फैसला करता है, जा रास्ते में वो एक बच्ची के मरेने की नियूज देखता है, इस बच्ची को देखकर उसे पतन ही क्या हो गया था, वो इतना कुस्ते मा जाता है, एक स्क्रीन को ही मारने लग जाता है इस वक्त जॉम्बी बना हुआ है वो सोनिया पर कोई केस करते वो एक settlement agreement ये क्या आई थी लेकिन जॉम्बी ने तो वो agreement फार दिया था अब जॉम्बी उसी agreement को तूनता है और सोचता है कि आप तो मैं एक लाख डॉलर मांग कर अपनी सारी problems दूर कर लूँगा वो जब सोनिया से बात करने के लिए जा रहा था तो देखता है कि सोनिया को कोई kidnap कर रहा है किसी hero की तरहा ये जॉम्बी उन kidnapर्स की गाड़ी के रास्ते में आते हुए सोनिया को बचा कर अपने office लियाता है यहाँ वो सोनिया से कहता है कि तुमने उस दिन मेरे सर पे helmet बारा था मेरे सर पे शिदी चोट लगी है जिसकी वज़ा से अब मैं अपना detective वाला काम अच्छे से नहीं कर पा रहा हूँ मुझे अब एक लाग टॉलर settlement amount चाहिए और यहाँ सोनिया पिचारा समू बना कर कहती है यार मेरे पास तो खुद कोई पैसे नहीं है अगर तुम चाहो तो मैं तुमारी assistant बनके तुमारा सारा काम कर सकती हूँ वो भी बिना पैसो के यह सारी बाते सुनकर वो सोनिया से कहता है उठो और निकलो यहाँ से इससे पहले कि वो सोनिया को घर से निकालता यहाँ पर डिटेक्टिव किम की एक पुरानी client आजाती है यह एक बहुत बड़ी actress है जो अपनी बेटी को ढोना चाहती है डिटेक्टिव किम के जर्ये जो कि अब जॉम्बी बना हुआ है वो इस काम के बदले उन्हें बहुत बड़ी amount भी दे रही थी इससे पहले कि जॉम्बी उसे कुछ जवाब देता सोनिया रहती है हाँ ठीक है हम आपका एक काम करे देंगे सोनिया अब उसे कुछ जरूरी सवाल पूछती है जैसा कि आखरी बार आप अपनी बेटी से कहां मिली थी तब उसके इंटरस्ट क्या थे बगएरा बगएरा जिससे वो उसका असानी से पता चला सके सोनिया क्योंके खुद एक क्राइम रिपोर्टर थी और उसे एक मेडिटेशन सेंटर पर शक होता है दिन में तो यहाँ सभी कुछ बिल्कुल ठेक था लेकिन रात में हम देखते हैं कि कोई कल्ट क्रूप इस मेडिटेशन सेंटर के सभी बच्चों को अपने कल्ट क्रूप का हिस्ता बनाने के लिए उनको कुछ ड्रग्स देने के साथ-साथ उनसे उट-पिटांग काम भी करवाता था सोन्या यह सब रोकने के लिए एक ड्रम में बैठकर रात में इस सेंटर में कुछ जाती है और यहाँ उसे वो लड़की भी मिल चाती है जिसे वो ढून रहे थे यह नहीं एक्टर की बीटी सोन्या जब इस लड़की को बचाकर इस सेंटर से बाहर निकल रही थी तो उसे यहाँ कल्ट लीडर भी निजर आ जाता है जो जान चुका था कि सोन्या को उसकी सचाई पता चल गई है उसका आत्मी सोन्या को पकड़ कर मारने ही वाला होता है कि पीछे से जॉम्बी कार्ड्स को चाकू की तरहां इस्तमाल करते हुए उससे मार देता है जिसके बाद अब वो लीडर खुद अपनी शार्प स्टिक से सोन्या को मारने वाला था लेकिन वक्त रहते ही जॉम्बी उन दोनों के भी दर्म्यान में आ चाता है जिससे सोन्या बच आती है वो शार्प स्टिक्स जॉम्बी के पेट में गुस कही थी लेकिन जॉम्बी को तो दर्ट में सोसरी नहीं हो रहा था वो घुसे में अब कल्ट लीडर की गर्दर पकड़ कर उसे मारने वाला था लेकिन तब ही सोन्या चिलना कर उसे रोग देती है और थोड़ी देर में हम देखते हैं कि इस कल्ट लीडर को पुलीस आकर पकड़ चुकी थी फाइनली सोन्या और जॉम्बी ने अपना एक मिशन पूरा किया था इसे की मबारिक बात देने के लिए सोन्या जब जॉम्बी की घर आती है तो जॉम्बी को बिना कपड़ों में देखकर डर जाती है क्योंकि उसकी बॉड़ी में बड़े बड़े सुराख थी ऐसा कैसे हो सकता था क्या जिसे वो डिटेक्टिव केम समझ रही थी वो एक जॉम्बी था यह सोचते हुए वो जल्दी से अपना लैप्टॉप खोल कर जॉम्बी के बारे में सर्च करना शुरू करती है और यहां सोनिया का भाई उससे बताता है किस दुनिया में सच में जॉम्बी होती है अब सोनिया को कुछ पुरानी यादे आती है उससे समझ आ जाती है कि क्यों उस दिन जब उसने जॉम्बी को हेलमेट मारा तो उससे उसकी हार्ट पिट नहीं सुनाई दी और कैसे ही उसने सोनिया को बचाने के लिए कार्ष लीडर का हमला अपने उपर सहलिया और उसे देट भी नहीं हुआ उसे देट इसलिए नहीं हुआ था ये वो एग्स जॉम्बी था वो ये बात अपने भाई को बताती है लेकिन उसका भाई इस बात में बिल्कुल बिगर नहीं करता अब Sonia प्रॉपर तरीके से अपने आपको स्क्योर करते हुए जॉम्बी की गह जाती है यहां वो जॉम्बी से कहती है कि मैंने तुम हाई लिए जितना भी काम किया नहीं खाता फैसला और अब वो जॉम्बी की मदब करने का फैसला कर लेती है जॉम्बी को क्योंकि उसका पास चाना था इसे लिए Sonia उससे कुछ सवाल करती है जैसा कि जब तुम पहनी मरतबा जॉम्बी के तोर पे होश में आए तो तुम्हारे पस क्या था जॉम्बी सॉनिया को वो लाइटर देता है जिससे उसने इस कहानी के पहले सीन में सिगर्ट जलाई थी सॉनिया को जॉम्बी ने घरी भी दी थी इन सब की चीज़े वो सूशल मीटिया पर लगा देती है और कहती है कि अगरी किसी को भी इन चीज़ों के बारे में कुछ पता है तो मुझसे राब्दा करे जिसके बाद इन्हें एक आत्मी की कॉल आती है जिसकर केना था कि वो इस लाइटर के बारे में जानता है वो इन्हें मिलने के लिए एक खास जगा पर बुलाता है लेकिन काफी देर गुसंड के बाद भी वो को दिन से मिलने नहीं आया और यहीं उन्हें एक आत्मी मिलता है इस आत्मी का नाम शौन है और सोनिया इसे जानती है कुछ से पहले जिस बच्ची के मर्ड़र की नियोज दिन करने पड़ी थी तरी भी पहाड़ों में उन्हें को औरत मिल भी गई थी इससे पहले के सोनिया उस औरत को बचा कर वहां से ले आती सोनिया के सामने आज जाता है एक जंगली पिग जुके काफी ताकत पर था वो सोनिया पर हमला करने ही बाला था कि इस मरत पाद दुबारा उससे बचा निकिलके जुम्बी आ जाता है जुम्बी ने सोनिया को तो बचा लिया है पर अब उसने लड़ना है इस जंगली पिग से उसे शायद अभी इस पिग की ताकत का अंदासा नहीं था पिग ने तो इदर उदर माल माल कर उसका बुरा हल कर गया था उससे में जुम्बी अब कुछ सोचते हुए एक चुटान पर खड़ा हो जाता है और उस पिग को अपनी तरफ बुलाता है पिग जैसे ही उसकी तरफ जाता है फैर अभी दोनों उस बुड़ी औरत को लेकर शौन के पास आ जाती है शौन अपनी माँ को ढूरने के लिए उनका शुक्रियादा करता है और यहां शौन की मौम शौन के बज़ाए जॉम्बी को अपना बेटा समझ कर उसको गले लगा कर फ्रोने लग जाती है जिसको देखकर जॉम्बी को एसाच होता है कि शायद उसकी भी माँ होगी जो उसका ऐसे ही इंतजार कर ही होगी कुछ टाइम बाद जॉम्बी सोनिया को बताता है कि उसे मर्डे वाने बच्ची के वियन्स आते हैं जहां उसके हाथ में एक डॉल भी है सोनिया को लग रहा था कि जॉम्बी और उस बच्ची का कोई लिंक हो सकता है लेकिन जॉम्बी कह रहा है कि वो वियन्स में बच्ची के पास एक डॉल देखता है उस बच्ची की मर्डे का सारा केस तो सोनिया और उसके एक दोस्ट डिटेक्टिव ने कवर किया था पर उन्हें उस case में कोई डॉल नहीं मिली रातों ने पर जॉंबी सोनिया को एक पिक्चर सेंट करता है जस पर मरने वाली बच्ची के पास सेम वही डॉल थी जो जॉंबी के वियन में आया करती थी यह केरने के बात वो जब डीटेक्टिव केम वाले अपने ओफिस में जाता है तो देखता है कि वहाँ सब कुछ बिखरा हुआ था लेकिन उसकी कोई पी चीज इदर उदर नहीं थी यहाँ तक कि पैसे भी चोरी नहीं हुए थी बस एक लाइटर चोरी हुआ था वही लाइटर जिसकी पिक इन्होंने सोशल मीडिया पर लगाई थी और शौन नामी बंदे को दिखाई थी वो समझ जाता है कि यहाँ शौन ही आया हुगा और इस बात से वो यह भी अंदाज़ा लगाता है कि शाहिए शौन को उसके पास चाह कुछ पता है वो उसे जाकर अपने पास के पारे में पूछता है और शौन यहाँ उसे बताता है कि उस बच्ची को तुम ने मारा था यह सुन वो बहुत जादा हिल चुका था उसे लगता है कि शाहिए उस बच्ची को मारने के जुर्म महीं वो एक सौंबी बना है यह सब बाते जानने के बाद वो सिंदा नहीं रहना चाता था वो एक ड्रिल मशीन लेकर अपने सर पे हमला करके अपने आपको मारने बारा था लेकिन ड्रिल मशीन खराब होने के वो चलती नहीं और उल्टा क्रंक टाकर वो गिर जाता है जिसके बाद वो शेहर चोड़ने का फैसला कर देता है जबकि दूसरी तरफ सोन्या मरने वाली बच्ची के डैट से मिलती है जिसकी घर पर उसे बच्ची की एक तस्वीर में जॉम्बी खरान नजर आता है बच्ची के डैट से पता चलता है कि वो जॉम्बी पहले इस चोड़ी बच्ची का बॉडिगार्ट था फाइनली जॉम्बी की पास्ट की सचाही अब सोन्या को बता चल गई थी वो जल से जल ये बाद जॉम्बी को बताना चाहती थी लेकिन उसके फोन में सिगनल नहीं थे और अब शॉम्बी उसकी घर की तरफ आ जाता है दूसरी तरफ दिखा चाता है कि शॉम्बी और उसकी वाइफ ने सोन्या को बंदी बना कर रखा हुआ था जहां वो सोन्या को ये सचाही भी बता चुके थी ये असल में उस छोटी बच्ची को इन दोनों ने ही कतल किया था शॉन अब अपनी वाइफ से सोन्या को भी मारने का कह देता है और खुद घर से बाहर जाता है शॉन की वाइफ जब सोन्या को मारने के लिए उसके पास आती है तो सोन्या बड़ी ही जलाकी से अपनी रसी खोल चुकी थी वो यहाँ इस लड़की से लड़ती है और पास बड़ा एक स्प्रे उसकी आँखों में मारते हुए बचते हुए यहाँ से निकल जाती है जहां बाहे उससे जॉम्बी भी मिल जाता है सोन्या हर बड़ा हार्ट में सॉम्बी को सारी सचाएं बता देती है कि असल में उस छोटी बच्ची को मारने पाले शॉन और उसकी वाइफ है तुम्टों असल में उस बच्ची के बॉडिकार्ट थे सोनिया की भाग जाने के बाद शौन को ये बात पता चल चुकी थी कि अब वो अपने घर पर महफूस नहीं है वो अपनी वाइफ के साथ यहां से भागने की कुशिश करता है लेकिन इतनी देर में पुलीस उसके घर को खेल लेती है उसकी वाइफ जो भी घर के अंदर थी उसे पुलीस अरेस्ट कर लेती है और मचपूरी में शौन को अपनी वाइफ को यही छोड़ के भागना पड़ता है पर शौन इस चीज़ का बतलान लीने की ठान लेता है वो सौंबी को मैसेच करके एक वेरान जगा पे पुलाता है और कहता है कि तुम्हारे ने गाड़ी में एक गिफ्ट है जिससे तुम्हें तुम्हारे पास्ट का पता चल जाएगा सौंबी जैसे ही इस गाड़ी का दरफाजा कोलता है वो गाड़ी ब्लास्ट हो जाती है शौर्फ के लगा कि वो मार गया लेकिन शौन ये बात नहीं जानता कि वो एक زॉंबी है और कभी मर नहीं सकता लेकिन इस सारे हाथसे से जौंबी को फाइनली उसका पास्ट यादा चुका है उसे आद आया है कि वो छूटी बच्ची का बॉडी कार्ट था और जब क्रिस्मस के दिन उसे शॉन ने करड़ किया तो जॉम्बी ही जो उस वक्त इनसान था वो उस बच्ची को शॉन से पचाने के लिए था शॉन स्ट्राइब उसे वहाँ से बेहोश्ट करके एक खाई के पास ले आया और उसके पेट में गोली मार कर उसे खाई में गिरा दिया जिस गोली के निशान अभी भी जॉम्बी के पेट में था ये सारी बात याद करने के बात जॉम्बी उट खड़ा हुआ था वो अब शॉन के पास उसे मारने के लिए आता है वो उसे मार मार कर पूछा था कि बताओ तुमने उस बच्चे को ऐस दिन क्यों मारा लेकिन शॉन उसे कोई बात नी बताता और एक पिस्टल लिकर उसको शूट कर देता है शॉन के लगता है किस मरतबा तो यह लड़का मह कि आ होगा पर यह सॉम्बी एक और मरतबा उठकर उसके सामने खड़ा हो जाता है बार-बार गोलिया मारने के बावजूद जिए लड़का नहीं मरता तो शॉन इस मरतबा इस लड़के के सर पे गोली मारने का फैसला करता है और अगर वो सर पे गोली मारता तो ये जॉम्पी मी मर जाता लेकिन इस मरतबा दर्मियान में शॉन की मा जाती है जिसने इस जॉम्पी को बचाया था मिनाओ की मॉम का फिनरल जिसके बाद मिनाओ सोनिया से मलता है और उसे कहता है कि कल से डिटेक्टिव वाले काम प्याने की जरूरत नहीं जो कि मैं अब शेहर छोड़ कर जा रहा हूँ उसने इस डिटेक्टिव के नाम पे कमाये हुए सारे पैसे भी उसके ऑफिस में ही छोड़ दी थे उसने अपनी जरूरत और खाने तक के पैसे अपने पास नहीं रखे थे और जाता भूक लगने की वज़ा से अब वो अपने जॉम्बी मूट में आ चुका था वो अब एक आदमी के उपर हमला करने ही वाला था पर भूक के मारे भी होश हो जाता है वो होश में आया है तो डिटेक्टिव वाले अपने ऑफिस में था उसके एद के बहुत साथ चिकन रखा था उसे डर लख रहा था कि कही उसने भी होशी में किसी इंसान को तो नहीं मार दिया और कहती है कि 3 दिन तक तुम यहीं बदे रहोगे और अपने उपर कंट्रोल करोगे इस चिकन को नहीं खाऊगे सोनिया ओफिस से बाहर बैठकर उसके उपर नज़र रखे हुए थी लगबर 30-32 घंटे गुसरने के बाद मिनहाओ जॉम्बी मूट में आ चुका था सोनिया को नीचे पड़ा एक फ्राइबन मिलता है जिसे वो उसके सट पे मार के उसे भी होश कर देती है होश में आने पर सोनिया उसे बताती है कि तुम जॉम्बी मूड में बहुत खतरनाक बन गय थे और अब तुम ही कंट्रोल करने का मुझे सीक्रेट पते शिल गया वोसे यहाँ पर एक फ्राइबन दिखाती है जिसके बाद वोसे कहती है कि तुम्हारा इस ओफिस में रहना ही तुम्हारे लिए और बाकी इंसानों के लिए बहतर होगा जहाँ उसे नेपन नामी आदमी ने मारा और वो खुद पहाड के उपर illegal drugs को डिस्पोस करने के केस में अभी तक जेल में है दिखाया जाता है कि वो आदमी जेल से बाहरे निकल चुका है उसे पता चला है कि पिकिम आखरी मरत बाया था, यहां उन्हे पता चलता है किकम डॉक्टर नो नावी बंदे के उपर रिसर्च कर रहा था, जो अपने हॉस्पिटल के अंदर जानरों के उपर तरहा तरहा की एक्सपरिमेंट करते हैं, जब यह लोग डॉक्टर के क्लेनिक पर जाते हैं, तो मिन मिन हाओ की घर 6-6 बंदे बेजता है, उससे को जाकर लगता है, लेकिन पिचारा हर मरतमा मिन हाओ को पकड़ने में नाकाम था, इसलिए वो डॉक्टर नो से कहता है, यह लो तुम्हारे पैसे, मैं तुम्हारा काम भई नहीं कर सकता, यहां वो डॉक्टर को बताता है, कि व सौंबी है, जिसके बार डॉक्टर खुद एक मास पहन कर मिन हाओ की ऑफिस जाता है, वहां एक कैमिकल गिराते हुए मिन हाओ को बेहोश करके, वो उसे उठा कर अपनी लैब में ले आता है, वो उसकी वेंस में से ब्लैक निकाल कर अब कुछ एक्सपेरिमेंट शुरू कर मिन हाओ बुछता है कि तो भी एतने खतरनाक एक्सपेरिमेंट क्यों करते हो, जिस पर डॉक्टर जवाब देते हैं कि मैं अपनी वाइफ से बहुत प्यार करता था, लेकिन फिर वो मर गई, पर मैं उसके बगएर ये जिन्दकी नहीं गुजार सकता था, इसलिए मैंने बह आत्मी के बारे में भी बता चल गया था, जिससे मैं अपनी ये इलेकल दवाईयां डिस्पोस करवाता था, इसी मजबूरी में मुझे उसे मारना पड़ा, डॉक्टर ये बात नहीं जानते थे, कि जहां उन्होंने अपनी मैडिसन्स डिस्पोस करवाई थी, वही मिन हाओ क लाश में थी और उन्हे की और मैडिसन्स के असर से मरा हुआ मिन हाओ भी जॉम्बी बन के जिन्दा हो गया था, बिल्कुल डॉक्टर नो की वाईफ की तरहा, यहां दिखा जाता है, कि सोनिया मिन हाओ की लोकेशन को ट्रेस करते हुए, डॉक्टर नो के क्लेनिक में पहु मिन हाओ और सोनिया पर नज़र रखते थे, असल में उनको भी डॉक्टर की वाईफ की जॉम्बी बनने के बारे में पता चल गया था, इसलिए डॉक्टर ने उन्हे यहां पर बांद के रखा था, सोनिया सबसे पहले इन दोनों को खोलती है, जिसके बाद वो मिन हाओ की र और वो जॉम्बी अब दोस्तरे डिटेक्टिफ्स के उपर हमला कर लीती है, यहां मिन हाओ डॉक्टर से गन चीनने की कोशिश करता है, और इस सारे चकर में मिन हाओ से गन चल जाती है, गोली लगती है डॉक्टर की वाईफ जॉम्बी को वो भी सर में, जिससे वो वही मर यह देखकर डॉक्टर एक और मरतबाद दुखी होकर अपने वाईफ के पास पैठी हुए थे और मोका पाते ही सोनिया पुलीस को कॉल कुछ की थी, पुलीस डॉक्टर को यहां से पकड़ कर ले जाती है, और फाइनली इन्हीं लगता है कि डिटेक्टिफ केम का मर्डर केस इन्होंने सॉल्फ कर लिया है, पर अभी लोग आने वाली बड़ी मुश्किल के पारे में नहीं जानते हैं। जहां उडोने मिनहों पर हमन नहीं किया था, बलके सोनिया को उठा लिया था। से पहले कि वो सोनिया को उठा कर यहां से कहीं ले जाते हैं। पोली मार कर खतम कर सकता था पर डॉक्टर नो जानते थे कि मिन हाउ रहम दिल है वो ऐसा नहीं करेगा और उनकी सोच यहां बिल्कुल ठीक थी दिखाया जाता है कि पीछे वही दो डिटेक्टिव जो इसका साथ दे रहे थे वो चार मास्क लेके यहां आते हैं सभी लोग मास हुए भी यार ड्रामा कर रहे हैं मुरा चानल डॉक्टर नो इसी लड़के को ही पकर लीता है डॉक्टर नो अब इस आत्मी के गले पर काटने वाला था और इस लड़की को बचाने के लिए मिन हाउ इस मैत्मा बिना कुछ सोचे अपनी गंच से डॉक्टर नो के सर पे कर चुका हूँ मैं इंसानों के दर्मिया नकली इंसान बनकी नहीं रहूँगा जिसके बाद वो इन सब से बहुत दूर चला जाता है और सोनिया अपना डिटेक्टिव का काम जाजी रखती है सीन कर ठोक है एक साल बात का सीन दिखा जाता है सोनिया को एक हैलमें पारटी का इंविटेशन मिला है सोनिया यहाँ जाने के लिए इसलिए त्यार है कि शायद उसे यहाँ पे मिन्हाओ मिल जाए और इसकी सोच के बलकिल मताबिक उसे पारटी के दर्मियान में फार्ट सूट में बैठा हुआ मिन्हाओ दिख जाता है वो दोनों पास आकर बाते करना इसी का मर्डर हुआ है जिसका केस भी अब मिन्हाओ और सोनिया को सॉल्फ करना था यानि ये लोग एक मरत बात फिर से मिल चुके थे और इसी के साथ ये सीजन यही खत्र